हाय दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. Guys स्वागत करते हैं यहाँ पे अपने एक नए वीडियो में। जी हाँ, और गाइस आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं ना अपने pixellab एप्लीकेशन में कितने प्रकार के टेक्स्ट को हम लिख सकते हैं। जैसे हिंदी हुआ, इंग्लिश हुआ, उर्दू हुआ, ये सारे टेक्स्ट को जो है कैसे हमें लिखना है अपने pixellab एप्लीकेशन में, तो आइए उसके बारे में जानते हैं। ओके, तो आज की वीडियो जो है बिल्कुल इसी पे है। तो चलिए हम बात करते हैं, यहाँ पे हम दो तरीके से हम यहाँ पे टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं अपने। यहाँ पे एक बार यहाँ पे हम टाइप करेंगे, जी हाँ, इस पेंसिल वाले एप्लीकेशन पे, और यहाँ पे जो है पेंसिल वाले एप्लीकेशन पे फिर से टाइप करेंगे। तो यहाँ से जो है क्या आप जो है यहाँ पे कोई न्यू टेक्स्ट लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे लिख दिया क्या, हमने यहाँ पे लिख दिया इंडियन। ओके, यहाँ पे हमने इंडियन लिख के डाउन कर दिया। ओके, अब यहाँ पे देखिएगा इस, इसका आप जो है साइज़ वगैरह हम बढ़ा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल इस तरीके से हम यहाँ पे जाएंगे। ओके सॉरी, यहाँ पे, यहाँ पे हम जाएंगे, यहाँ पे साइज़ वाले ऑप्शन पे, इस पे साइज़ को हम बढ़ा लेंगे। ओके, बिल्कुल इस तरीके से, ताकि आपको समझ में आए। जी हाँ, बिल्कुल इस तरीके से हम कर सकते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे पेंसिल वाले ऑप्शन पे जाकर टेक्स्ट को लिख सकते हैं। ओके, और फिर अगर हम बात करें, यह तो हो गया हिंदी, ओह सॉरी, ये तो हो गया इंग्लिश। अब बात करें हिंदी हम कैसे लिखेंगे, तो चलिए यहाँ पे फिर से अगर हम पेंसिल वाले एप्लीकेशन पर टाइप करेंगे तो क्या एडिट करने के लिए बता रहा है। जी हाँ, क्योंकि ये हमारा अभी सिलेक्ट है, इसे हम जब यहाँ पे बाहर जब इसके टाइप करेंगे तो ये क्या अनसेलेक्टेड हो गया। ओके, अब यहाँ से हम जा कर के टेक्स्ट को ये प्लस वाले ऑप्शन पे टाइप करके यहाँ से जो क्या हम टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं, नया टेक्स्ट, और या तो यहाँ पे जा कर के इस प्लस वाले ऑप्शन पे और यहाँ पे न्यू टेक्स्ट को जो क्या यहाँ से हम ऐड कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल यहाँ से टाइप हो गया। फिर उसके बाद यहाँ पे आप डबल क्लिक भी कर सकते हो इस पर। जी हाँ, डबल क्लिक करोगे तब पर भी क्या आप यहाँ से इसे हटा करके फिर से कोई दूसरा लिख सकते हो। अब मान लीजिए हमारे पास इससे जो है इंग्लिश से इंग्लिश हमने तो लिख लिया, अब बात करें हम हिंदी कैसे लिखेंगे। ठीक है, तो हिंदी लिखने के लिए हमें यहाँ पे आपका कीवर्ड होना चाहिए हिंदी और इंग्लिश दोनों। जी हाँ गाइस, गूगल जी बोर्ड एक एप्लीकेशन होता है गाइस, उसको अगर आप डाउनलोड या इंस्टॉल करके अपने मोबाइल पे लगाते हो अपने कीवर्ड पे, तो आप यहाँ पे जैसे टाइप करोगे तो यहाँ पे देखिए जैसे चेंज कीवर्ड ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे इंग्लिश यूएस यूएसए और यहाँ पे हिंदी इंडियन होता है, ऑटोमेटिक यहाँ पे टाइप वॉइस टाइपिंग होती है। तो इस तरीके से आप जितना चाहें हिंदी इंग्लिश उर्दू कुछ भी लिख सकते हैं। लेकिन गाइस एक तरीका और होता है, वो भी हम आपको बताते हैं। ओके, तो यहाँ से आप मान लीजिए हमने हिंदी सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे फिर से हमने क्या लिख लिया, मान लीजिए हमने यहाँ पे लिख लिया कुमार। ओके, यहाँ पे करेंगे डन, यहाँ पे फिर से करेंगे डन। यहाँ पे देखिए साइज को हम बढ़ा लेंगे ताकि आपको समझ में आए। ओके, बिल्कुल इस तरीके से एक तो दो प्रकार का ऐसे हो गया, आप यहाँ पे लिख सकते हैं। लेकिन गाइस अगर बात करें हम यहाँ पे इसकी स्टाइल जो है इंग्लिश वाले, इंग्लिश वाली, जी हाँ गाइस आप ध्यान से देखेंगे, अगर इंग्लिश वाला जो लिखा गया, जैसे हमारा इंडियन लिखा गया, अगर इसका हम जो है स्टाइल चेंज करना चाहें तो यहाँ से जा कर के चेंज कर सकते हैं। नहीं चेंज हो रहा है ये, इसलिए नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा गाइस बताइए, हम आपको बता दें, ये देखिए इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि जो पहले से यहाँ पे जब आप pixellab application first time जब आप ओपन करोगे तो यहाँ पे एक टेक्स्ट लिखा होता है, एक टेक्स्ट लिखा होता है कि न्यू टेक्स्ट ऐड या न्यू टेक्स्ट। यहाँ पे ऐसे जैसे यहाँ पे हम आपको ऐड करके दिखाते हैं। जी हाँ, यहाँ पे देखिए जैसे कॉर्नर साइड में न्यू टेक्स्ट ऐड करना होता है, बिल्कुल इस तरीके से लिखा हुआ होता है। जब आप pixellab एप्लीकेशन को सबसे पहले ओपन करोगे तो बिल्कुल आपको इसी तरीके से नज़र आएगा। तो गाइस अगर इस टेक्स्ट पे अगर आप लिखते हो तो ये क्या, ये स्टाइल वाला जो ऑप्शन होता है, जी हाँ, ये स्टाइल वाला जो ऑप्शन होता है ये काम नहीं करता है। जी हाँ, तो गाइस इसको जब काम ये ये केवल बोल्ड वाला काम नहीं करेगा, बाकी वो सब करेगा। ओके, अगर आप मान लीजिए उससे डिलीट करके दूसरा कोई टेक्स्ट अगर हम ऐड करते हैं नया टेक्स्ट, तो वहाँ पे अप्लाई होगा। जैसे यहाँ पे आप देखें न्यू टेक्स्ट लिखा गया, यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, हर चीज़ हो रहा है इस पर, तो बिल्कुल यही बात होती है। ओके, तो इससे जो है हम यहाँ से हटाते हैं। ओके, यहाँ पे इसे आप हटा सभी सकते हैं या आप नहीं भी हटाएंगे। चलिए हम यहाँ पे यहाँ पे जो न्यू टेक्स्ट लिखा गया इसे हम हटा दे रहे हैं। ओके, अब यहाँ पे इंडियन जो लिखा गया इसको देखिए, यहाँ पे हम जा करके क्या माई फॉन्ट, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे फॉन्ट फॉन्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे pixellab में इतने सारे फॉन्ट्स आपको मिल जाते हैं, केवल इंग्लिश के मिलते हैं। जी हाँ, हिंदी को बिल्कुल नहीं। और यहाँ पे उर्दू भी मिल जाते हैं नीचे, आप यहाँ पे उर्दू में लिख सकते हैं। जी हाँ, लेकिन उर्दू में यहाँ पे आप करोगे तो ये क्या कन्वर्ट नहीं करेगा, केवल उसका जो है क्या उसका साइज़ जो होता है उसका चेंज कर देता है। जैसे उसकी साइज़ जो पतली है तो उसे मोटा कर देगा, यानी बोल्ड कर देगा, और इटैलिक कर देता है, यानी थोड़ा सा तिरछा कर देता है, अंडरलाइन बीच में नीचे दे देता है अगर वहाँ से आप करेंगे तो। बिल्कुल यही बात होती है कि आप इंग्लिश वर्ड जो है क्या यहाँ से लिख सकते हैं। लेकिन ये आप यहाँ पे जैसे मान लीजिए हम माई फॉन्ट पे जाते हैं और यहाँ पे हमें कुछ हिंदी वर्ड को हमने क्या ऐड करके रखा है, तो हमें अगर ऐसा लगता है कि जी नहीं हम यहाँ पे इंग्लिश लिखे हैं और यहाँ पे अगर हम हिंदी वाले ऑप्शन पर टैप करें तो वो क्या हिंदी लिख देगा। जी हाँ, हिंदी लिखेगा, लेकिन गाइस वो क्या अलग तरीके से लिखेगा, उसका एक यूनिक कोड होता है। जी हाँ, अब यूनिक कोड कैसे आपको निकाला जाता है, कैसे लिखा जाता है, उसके लिए वीडियो जो है जल्द से जल्द इसके बाद जस्ट तुरंत आने वाली है। जी हाँ, तो गाइस ये वीडियो आने के बाद तुरंत जस्ट वीडियो आएगी, तो आप उसे ज़रूर देखिएगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए जैसे हमने यहाँ पे हिंदी वाला ये हमारा लेटर्स है, ये अक्षर हैं, इनको हमने सेलेक्ट किया और यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल इस तरीके से लिख रहा है। तो हम यहाँ पे करेंगे डन। तो आप देख रहे हैं बिल्कुल यहाँ पे पैडिंग वाले ऑप्शन पे जाकर थोड़ा सा हम यहाँ पे लेफ्ट राइट दोनों कर लेंगे ताकि जो है आपको चीज़ें समझ में आए। ओके, यहाँ पे हम जाएंगे पैडिंग वाले ऑप्शन पे लेफ्ट राइट कर लेंगे थोड़ा सा। ओके, बिल्कुल इस तरीके से। तो देख रहे हैं ये बिल्कुल किस तरीके से लिखा हुआ, जबकि अगर इसका यूनिक कोड अगर आप सही से अगर आप लिखोगे, यूनिक कोड होता है गाइस, वो पिछली वीडियो जो आएगी उसके में उसके बारे में हम आपको बताएंगे कि यूनिक कोड जो होता है ना उसको गाइस अगर सही से अप्लाई करोगे तो ये जो इंडियन आपका लिखा था वो बहुत अच्छे से लिखा जाएगा। लेकिन इस समय जो है क्या उसे यूनिक कोड जो लगा, जो यूनिक कोड जैसे इंडियन हमने लिख दिया था उसका एक सिंपल सा यूनिक कोड था, तो उसको जो है हिंदी में बिल्कुल इस तरीके से उसने कन्वर्ट किया। जी हाँ, अगर हम उसी को क्या अगर सही तरीके से अगर हम यूनिक कोड में कन्वर्ट करते हैं तो क्या हमारा इंडियन बिल्कुल सही तरीके से लिखता है। ओके, तो उसके लिए जो है वीडियो पिछली आने वाली है जस्ट तुरंत बाद, तो इसलिए जो है हिंदी भी हम क्या इस तरीके से ऐड करके लिख सकते हैं। जी हाँ, कहाँ से आप यहाँ पे जाएंगे, एक बार फिर से बता दें, अब फॉन्ट को कैसे ऐड करना है, यहाँ पे माई फॉन्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे ये सारे फॉन्ट को क्या हमने ऐड किया है। जी हाँ, तो बिल्कुल इस तरीके से देखिए इतने सारे अट्रैक्टिव फॉन्ट यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। तो आप यहाँ से जो है फॉन्ट को ऐड भी कर लेंगे। जी हाँ, वो Pixellab एप्लीकेशन में फॉन्ट को ऐड कैसे करते हैं वो भी हमने यहाँ पे बता रखा है। जी हाँ, तो गाइस अगर अभी तक आपने उस वीडियो को भी नहीं देखा तो जा कर के जल्दी से उसे देख लीजिएगा। ओके, तो चलिए बात करते हैं अब फिर से हम इसे मान लीजिए अगर उर्दू में लिखना हुआ तो कैसे लिखेंगे। ओके, तो वो सारी वीडियो जो है क्या पिछले वीडियो में आएगी। तो गाइस यहाँ पे देखिए जैसे हमने यहाँ पे कुमार लिख दिया। ओके, अब यहाँ पे हम फिर से जाएंगे अपने क्या माई फॉन्ट वाले ऑप्शन पे, यहाँ पे जाएंगे। गाइस ये बहुत काफ़ी छोटी चीज़ें होती है लेकिन इसमें जो है काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे हमने कुमार लिख दिया और यहाँ पे जो है हम क्या इंग्लिश वाला वर्ड सोच रहे हो कि हम सेलेक्ट कर लें और हमारा जो है क्या जो हिंदी लिखा गया वो इंग्लिश हो जाए, तो ऐसा नहीं होता। Pixellab एप्लीकेशन में ऐसा नहीं होता। जी हाँ, ऐसा कब होता है जब आप उसका यूनिक कोड निकाल के रखोगे तो होगा। जी हाँ, बिल्कुल इस तरीके से। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा तिरछा जब हो गया तो यहाँ पे कट रहा है, तो यहाँ पे कटने के लिए कटने से जो बचने के लिए यहाँ पे हम क्या अपने पैडिंग वाले ऑप्शन पे जा करके थोड़ा सा बढ़ा देंगे, बिल्कुल इस तरीके से। वैसे फंड तो बहुत स्टाइल स्टाइल के यहाँ पे लिखे जाते हैं, तो बिल्कुल इस तरीके से आप जो है क्या लिख सकते हैं ये। जी हाँ, तो चलिए बात करते हैं पिछली वीडियो में। गाइस अभी तो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करते हैं। ओके, कि बहुत लोग कह रहे थे कि गाइस फॉन्ट जो है कैसे लिखा जाता है Pixellab एप्लीकेशन में, हिंदी फॉन्ट कैसे लिखा जाता है, इंग्लिश कैसे लिखा जाता है, तो वो सारी चीज़ें जो है क्या यहाँ पे stylish ऐसा लगता है कि जी नहीं वो लोग stylish सोचते हैं बनाते हैं, लेकिन नहीं, आपको वहाँ से ऐड करना होता है। कैसे ऐड करना होता है उसकी वीडियो जो है क्या मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा या आई बटन पे दे दूँगा, आप वहाँ से देख लेना। ओके, सो चलिए वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, और जस्ट इसके बाद तुरंत जो है वो वीडियो आने वाली है। ओके, तो मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।